आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब पुलिस ऑफिसर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करता है तो उसका विरोध करने पर उस व्यक्ति को कितने साल की सज़ा दी जा सकती है, क्या ये गंभीर तरह का अपराध होता है। आज हम बात करेंगे IPC के सेक्शन 224 के बारे में, जो कि बात करता है रेसिस्टेंस और obstruction by a person to his apprehension. जब किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने के आदेश हो जाते हैं और पुलिस उसे गिरफ्तार करने जाती है, तब वो व्यक्ति उस ऑर्डर का पालन ना करे और पुलिस से बहस करे या वहाँ से भाग जाए ताकि उसे गिरफ्तार ना किया जा सके, तो क्या होगा? इसका प्रोविज़न करता है IPC का सेक्शन 224। आइए इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं। अकॉर्डिंग टू सेक्शन 224, अगर किसी व्यक्ति पर कोई आरोप लगा है, मजिस्ट्रेट के द्वारा उसकी गिरफ्तारी के आदेश जारी किए गए हैं और ऑर्डर के अनुसार पुलिस उसे गिरफ्तार करने जाती है और वो पुलिस ऑफिसर को उसकी ड्यूटी नहीं करने देता, पुलिस ऑफिसर से हाथापाई करता है या वहाँ से भाग जाता है ताकि उसे पुलिस ऑफिसर अरेस्ट ना करें, तो ये समझा जाएगा कि उस व्यक्ति ने IPC के सेक्शन 224 का क्राइम किया है। यानी कि उस व्यक्ति पर जिस आरोप के लिए गिरफ्तारी के ऑर्डर निकले हैं उसके अलावा उस व्यक्ति पर IPC का सेक्शन 224 और लगा दिया जाएगा। सेक्शन 224 का क्राइम होने के लिए एक कंडीशन ये होती है, ये तभी माना जाता है जब वो व्यक्ति किसी कस्टडी से भाग निकला हो, और कोई भी व्यक्ति तब तक लीगल कस्टडी में होना नहीं माना जाता जब तक कि उसे कैद न किया हो। अगर किसी व्यक्ति को नॉर्मल पूछताछ के लिए पुलिस स्टेशन में बुलाया जाता है और वो व्यक्ति पुलिस से पूछे बिना वहां से भाग जाता है, तो उस व्यक्ति पर IPC का सेक्शन 224 नहीं लगाया जाएगा। आइए बात करते हैं पनिशमेंट की। IPC का सेक्शन 224 का क्राइम होने पर 2 साल की सज़ा दी जाती है, प्लस इसमें फ़ाइन का भी प्रोविज़न है, या फिर सज़ा और फाइन दोनों लगाए जा सकते हैं। ये एक कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है, पर ये बेलेबल ऑफेंस भी है और इसे किसी भी मजिस्ट्रेट की कोर्ट में सुना जा सकता है। तो ये था IPC का सेक्शन 224। होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।